हेलो दोस्तों, welcome back to channel. तो मैं अभी बैठा हूँ अपनी tata punch में, Tata punch adventure rhythm pack, और आज इसके हम light knob के फीचर्स के बारे में बात करें कि आप इसको कैसे यूज कर सकते हो, क्या-क्या फीचर्स में आते हैं, और इसके लाइट की परफॉर्मेंस भी आपको मैं दिखाऊंगा कि कैसे इसकी लाइट है, प्लस इसके light knob के फीचर्स क्या-क्या हैं, आपको कैसे इसको इफेक्टिवली यूज करना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे लोगों का कमेंट इस पर आ रहा था कि इस पर एक वीडियो बनाइए, तो आज वो वीडियो आप लोगों के लेके आया हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना, आपको इसमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों ये है आपके लाइट बीम का नॉब, तो इसको आप ध्यान से देख लीजिए। इसमें पहले समझते हैं इसमें क्या-क्या आपके नंबरिंग्स की गई हैं। तो आप अगर नीचे से यहाँ पे देखेंगे आ, तो सबसे पहले यहाँ से स्टार्ट करते हैं इस साइड से। तो यहाँ पे देखिए ये वाला पार्ट जो इसका है, ये वाला इस तरह से मूव करता है, Tata punch adventure rhythm pack, उसके फीचर्स की बात कर रहा हूँ मैं फिलहाल। तो इसका देखिए इस तरीके से रोटेशन होता है इस वाले पार्ट का, और ये बीच वाला पार्ट जो है ये फिक्स है, इसमें कुछ नहीं होता है। उसके बाद ये तीसरा वाला पार्ट आप जो देख रहे हो ये भी इस तरीके से रोटेट होता है, लेफ्ट राइट, ठीक है। इस तरीके से इसको आगे पीछे आप रोटेट कर सकते हो। तो ये बेसिकली एक रोटेशन इसकी यहाँ पे होती है, एक रोटेशन यहाँ पे होती है, दो इसकी रोटेशन होती हैं। बाकी इसका जो मूवमेंट होता है, एक तो ऐसे ऊपर नीचे की तरफ ऐसे मूवमेंट होता है और एक ऐसे ऐसे करके होता है। तो एक ऐसे आप कर सकते हो, मतलब अपनी तरफ आप पुश कर सकते हो, नीचे की तरफ कर सकते हो, और एक अप और डाउन कर सकते हो। तो ये कुल मिला के इसकी चार तरह की रोटेशन हो जाती है। बाकी बाकी ये दो तरीके के इसमें नॉब दिए हुए हैं। सबसे पहले बात करते हैं इसकी क्या ज़रूरत होती है, इसका क्या फीचर होता है, कैसे आप इसको यूज कर सकते हो। ये वाला दोस्तों मेन आपका यही है। इसमें आपको देखो सबसे पहले यहाँ पे लिखा हुआ है ऑफ, यहाँ पे एक है एरो। तो अगर इस एरो के सामने ऑफ है, इसका मतलब आपकी सारी लाइट्स बंद हैं, तो आपकी कोई भी लाइट जल नहीं रही है। अब जैसे ही इसको आप थोड़ा सा आगे ले जाएंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे ले जाते ही आपकी जो पार्किंग लाइट है वो ऑन हो जाती है। पार्किंग लाइट का देखो यहाँ पे साइन बना हुआ है, आपके यहाँ पे पार्किंग लाइट ऑन हो जाती है। हेडलाइट आपकी अब भी ऑफ रहती है, सिर्फ आपकी पार्किंग लाइट ऑन होती है। जैसे इसको आप आगे की तरफ मोड़ेंगे तो यहाँ पे आपकी जो मेन हेडलाइट है, ये वाली हेडलाइट यहाँ पे ऑन हो जाती है। अब इसका डीपर कैसे चेंज कर सकते हैं, आपको पता है हेडलाइट में एक होती है हाई बीम, एक होती है लो बीम। तो अगर इसको सबसे नीचे की तरफ आप रखेंगे तो हमेशा आपका ये हाई बीम होता है। अगर इसको ऐसे ऊपर की तरफ कर देंगे तो लो बीम हो जाता है। नीचे क्या होगा, हाई बीम, ऊपर क्या होगा, लो बीम। जैसे अभी देखिए, अभी ये नीचे है, आप देखिए हाई बीम है, इसको मैंने ऊपर किया, देखिए लो बीम हो गया, हाई बीम लो बीम। आप ध्यान से देखिए, राइट, इस तरीके से हाई बीम लो बीम कर सकते हैं। अगर इसको मैं यहाँ पे कर दिया, देखिए पार्किंग लाइट पर ला दी है, तो आपकी सिर्फ पार्किंग लाइट जल रही है, बाकी सारी लाइट्स बंद हो गई। अब इसको अगर थोड़ा सा और इधर करता हूँ तो इसकी सारी की सारी लाइट ऑफ हो गई। बाकी सामने आप लाइट देख रहे हो, इसके आपका फोग लैम्प की लाइट है तो उसको बंद कर देता हूँ। देखिए पूरी तरीके से अंधेरा हो गया। तो फोग लैम्प इसमें नहीं आता है इस वाले वेरिएंट में। मैंने यहाँ बाहर पे इसको अलग से बटन लगवाई हुई है, तो इसको यहाँ से मैं ऑन करूँगा तो फोग लैम्प मेरा जल जाता है, और इसको यहाँ से ऑफ कर दूंगा तो फोग लैम्प ऑफ हो जाता है। इसका अलग से यहाँ पे स्विच दी गई है। अगर आपका कोई ऊपर का वेरिएंट है तो उसमें फोग लैम्प भी आपका जो बटन है वो आपको यहाँ कहीं मिल जाता है, तो यहाँ से आप उसको फोग लैम्प को ऑन ऑफ कर सकते हैं। तो फिलहाल आपको ये समझ में आ गया होगा दोस्तों, ये वाला जो आपका है ये बेसिकली ऑफ पार्किंग लाइट और आपकी हेडलाइट, और अगर आप इसको नीचे की तरफ कर देंगे तो आपकी जो हाई बीम है वो ऑन रहती है। अगर यहाँ पे कर देंगे तो आपकी जो है लो बीम ऑन हो जाती है। और लो बीम ऑन करने के बाद अगर आपको पास लेना है तो आप इसको ऊपर ऐसे करेंगे तो आप पास लेंगे, मतलब ऐसे ऊपर करते ही आपकी हाई बीम ऑन हो जाती है, मतलब इस तरीके से आप पास ले सकते हैं। एक बार मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए अभी लो बीम ऑन है, जैसे मैं इसको ऊपर कर रहा हूँ, ये देखिए, तो रात में ऐसे करके इसको हम पास लेने के लिए यूज़ करते हैं। तो रात में जब भी आपको ओवरटेक करना होता है तो आप इस तरीके से अपना पास वाला फीचर यूज करके गाड़ी से ओवरटेक कर सकते हैं। उससे पास का मतलब इस तरीके से साइन अगर आप उसको दोगे तो समझ जाएगा आप उससे ओवरटेक करना चाहते हैं, आप पास लेना चाहते हैं। तो पास का आप इस तरीके से यूज कर सकते हैं। अगर सामने कोई हाई बीम पे आ रहा है तो आप उसको इस तरीके से डिपर मार के आप उसको बता सकते हैं कि आप लो बीम कर लीजिए, मुझे दिखने में दिक्कत हो रही है। तो ये दोस्तों इसके फीचर्स हो गए। इसके नॉब देख रहे हैं, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। इससे हम अपनी जो हाई बीम है, लो बीम है, उसकी डिस्टेंस, जो उसका थ्रो है लाइट का, उसका थ्रो कितना होना चाहिए, पास में होना चाहिए पा या फिर दूर होना चाहिए, उसकी सेटिंग हम यहाँ से कर सकते हैं। उसकी सेटिंग कैसे यहाँ से करते हैं वो भी आपको बता देता हूँ। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि एक दो तीन का मतलब क्या है। तो अगर आप इसको तीन पे दोस्तों करते हैं तो आपका जो लाइट है सबसे मतलब पास की तरफ रहता है। अगर आप यहाँ कर देंगे तो सबसे मतलब आपका थ्रो कम रहेगा, सबसे नियर रहेगा। अगर आप थोड़ा और दूर थ्रो करना चाहते हैं तो आपको दो पे करना है, दूर करना चाहते हैं तो आपको एक पे करना है। अगर बहुत ज़्यादा आप अपनी लाइट का थ्रो आगे तक रखना चाहते हैं, दूर तक रखना चाहते हैं तो आपको जीरो पे करना होगा। लेकिन इसमें कैश दोस्तों ये है कि आपको जब भी ये वाली सेटिंग करना है तो उसके लिए आपका जो नॉब है हमेशा लो बीम पे होना चाहिए। अगर आप हाई बीम पे करके इसको सेट करेंगे तो कोई भी चेंजेस नहीं होंगे। आपको अपनी लो बीम पहले यहाँ से सेलेक्ट करनी है, मतलब ये बीच में आपको लाना है यहाँ पे। उसके बाद लो बीम पे आपकी जब गाड़ी आ जाए, जो आपकी लो बीम ऑन हो जाए, उसके बाद आप इसको सेट कीजिए। उसके बाद इसकी सेटिंग आप जो भी दूर और पास रखना चाहते हैं अपने हिसाब से सेटिंग कीजिए। ऑटोमेटिकली आपकी जो हाई बीम है वो एडजस्ट हो जाएगी। आपको हाई बीम को अलग से एडजस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ अपनी लो बीम एडजस्ट करनी है, हाई बीम ऑटोमेटिकली एडजस्ट हो जाएगी। अगर हाई बीम पे करके इस नॉब को आप रोटेट करोगे तो आपको कुछ भी चेंजेस देखने को नहीं मिलेंगे। अब एक बार मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखाता हूँ। अभी देखिए ये हाई बीम पे है और मैं इसको नॉब को रोटेट कर रहा हूँ, आप ध्यान से देखिएगा। ये देखिए ये हाई बीम पे है, नॉब को रोटेट कर रहा हूँ। यहाँ पे देखिए आपको कोई चेंजेस नहीं दिख रहे हैं।
कुछ भी चेंजेस नहीं हो रहे हैं। अब इसको मैं लो बीम पे करता हूँ। अब दोस्तों देखो लो बीम पे आ गई, अभी थ्री पे है, सबसे देखिए पास में है। अब इसको मैं धीरे धीरे अभी जीरो की तरफ ले आऊँगा, आप देखना लाइट धीरे धीरे आगे की तरफ जाएगी। अब देखिए अभी बिल्कुल थ्री पे आप देख रहे हैं, यहाँ पे देखिए एरो देखिए नीचे ये थ्री पे है। अब इसको मैं धीरे धीरे जीरो की तरफ ले जाता हूँ, देखिए इसकी डिस्टेंस बढ़ गई, राइट। अब इसको थ्री पे मैंने कर दिया, इसकी डिस्टेंस हाई हो गई। अब मैं जब अपनी हाई बीम जलाऊंगा तो हाई बीम ऑटोमेटिकली मेरी दूर तक जाएगी। अब अगर हाई बीम मुझे पास में करनी है तो मैं क्या करूँगा, लो बीम पे लाऊंगा, उसके बाद इसको मैं दो या तीन जहाँ पे मुझे रखनी है उसके हिसाब से कर दूंगा। मान लो तीन पे कर दिया, सबसे पास कर दिया। अब मैंने जब हाई बीम ऑन की, देखिए मेरी हाई बीम भी पास में आ गई। दोस्तों यहाँ पे याद रखने वाली बात यही है कि जब भी आपको अपनी बीम एडजस्ट करनी है, बीम का थ्रो एडजस्ट करना है हेडलाइट का, तो आपको इसकी सेटिंग जो है इस वाले रोटेटरी नॉब की सेटिंग हमेशा लो बीम पे रख के करनी है। उसके बाद आपको हाई बीम ऑन कर देनी है, हाई बीम ऑटोमेटिकली उस हिसाब से सेट हो जाएगी। उसके बाद ये वाला जो एरो आप देख रहे हो बेसिकली इंडिकेटर के लिए है। अगर आप इसको ऊपर की तरफ कर दोगे तो आप देखिए ये लेफ्ट वाला इंडिकेटर चल गया, आप इसको नीचे की तरफ कर दोगे तो आपका ये राइट वाला इंडिकेटर चल गया, और बीच में कर दोगे तो आपका इंडिकेटर बंद हो गया। वैसे जब भी आप टर्न लेते हो तो आप जैसे मान लीजिए राइट आपने किया, उसके बाद आपने राइट टर्न लिया, राइट टर्न लेने के बाद जैसे भी आपकी स्टीयरिंग सीधी होगी ऑटोमेटिकली ये ऑफ हो जाता है, आपको इसको ऑफ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ये फीचर इसमें दिया गया है, बहुत सारी गाड़ियों में आता है, तो आपको इसको दोबारा बीच में लाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, आपको सिर्फ इंडिकेटर देना है, टर्न लेना है। टर्न लेने के बाद जिससे आपकी गाड़ी की स्टीयरिंग सीधी होगी ऑटोमेटिकली ये यहाँ पे आ जाएगा, आपका इंडिकेटर बंद हो जाएगा। इसके अलावा दोस्तों इसमें एक फीचर और होता है जो कुछ लोगों को शायद पता ना हो, कुछ लोगों को शायद पता हो भी सकता है, लेकिन अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें एक आ, मतलब लेन चेंज करने का भी ऑप्शन होता है इसी चीज़ में। तो उसके लिए आपको इसको आ, हल्का सा नीचे करना है। मान लीजिए आपको इसको राइट की तरफ गाड़ी अपनी लेनी है, राइट वाली लेन में आपको जाना है, तो इसको आप हल्का सा कीजिए, ये आप देखिए चार पांच बार ब्लिंक करेगा, उसके बाद ये बंद हो गया ऑटोमेटिकली। मेरा हाथ यहाँ पे, मैंने कुछ नहीं किया। अब आप देखिए दोबारा मैं करके दिखाता हूँ। मान लीजिए आपको लेफ्ट में जाना है तो आप हल्का सा करके छोड़ दीजिए, देखिए चार पांच बार ब्लिंक किया, बंद हो गया। सिमिलरली राइट में फिर से करके दिखाता हूँ इस तरीके से। तो आपको लेन चेंज करना है तो आपको इंडिकेटर देने की ज़रूरत नहीं है, आपको हल्का सा बस ऐसे करना है, चार पांच बार ब्लिंक करेगा, अपने आप बंद हो जाएगा। फीचर बहुत ज़बरदस्त है, लेन चेंज करने के लिए ये वाला फीचर आप यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों यही सारे कुछ इंपॉर्टेंट फीचर होते हैं जो कि आपके लाइट वाले नॉब में होते हैं। फिर भी अगर आपको कुछ भी क्वेरी है इसमें, कुछ भी आपको कंसर्न है, तो आप मुझे कमेंट करके कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, उसका जवाब मैं आपको ज़रूर दूंगा।
बाकी दोस्तों यही रहा आज का वीडियो। आई होप्स आपको समझ में चीज़ें आ गई होंगी। अगर कुछ आपके डाउट्स हैं, कुछ क्वेरीज हैं तो आप डेफिनेटली उसको मैं फिर से बोलता हूँ कमेंट सेक्शन में आप पूछ लीजिएगा। और वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर अगर आप नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि ऐसे ही informative वीडियोस और इंटरेस्टिंग वीडियोस आप लोगों के लिए लेके मैं आता रहूँगा। दोस्तों जल्दी मिलते हैं किसी नए और informative वीडियो तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, अपने घर परिवार ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।